पॉलिटी अगला लेक्चर, भारतीय संविधान के भाग, parts of the Indian constitution. चलिए शुरू करते हैं। भारतीय नागरिकता प्राप्ति हेतु पांच प्रकार हैं, मतलब भारत की नागरिकता प्राप्त करने के पांच तरीके हैं। जन्म से प्राप्त कर सकते हैं, वंशाधिकार द्वारा, पंजीकरण द्वारा, देशीयकरण द्वारा, भूमि के अर्जन द्वारा। इन पांच तरीकों से हम नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं। भारतीय संविधान किस प्रकार की नागरिकता प्रदान करती है? एकल नागरिकता, सिंगल सिटीजनशिप प्रदान करती है। भारतीय संविधान हमको एकल नागरिकता प्राप्त कराती है या देती है। संविधान संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए में दोहरी नागरिकता, डुअल सिटीजनशिप का सिद्धांत अपनाया गया है। नागरिक संशोधन अधिनियम सन 2019 सीएए में किन देशों के हिंदू, बौद्ध, सिख, जैन, पारसी तथा ईसाई नागरिकों को भारत भारत की नागरिकता प्रदान करने का प्रावधान है? पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान। भारत नागरिकता भा, भारतीय नागरिकता की सॉरी भारतीय नागरिक की नागरिकता किस आधार पर समाप्त हो सकती है? अगर उसे वो त्याग देता है, पर्यावसन के द्वारा, पर्यावसन के द्वारा, वंचना के आधार पर। इन तीनों तरीके से उसे भारतीय नागरिकता समाप्त कर दी जाएगी। भारत से बाहर लगातार कितने वर्षों तक रहने पर भारतीय नागरिकता समाप्त कर दी जाएगी? सात वर्ष तक। प्रवासी भारतीय दिवस कितने समयांतराल पर मनाया जाता है? प्रति दो वर्ष पर। नागरिकता से संबंधित प्रमुख अनुच्छेद अनुच्छेद विषय वस्तु। पांचवा, संविधान लागू होने के समय नागरिकता। पांच। छठवां, पाकिस्तान से भारत को प्रव्रजन करने वाले भारत व्यक्तियों को नागरिकता का अधिकार। छः। सातवां, पाकिस्तान से प्रव्रजित व्यक्तियों के नागरिकता का अधिकार। सात, भारतीय मूल के उन लोगों की नागरिकता का अधिकार जो भारत के बाहर रह रहे हों। आठवां आर्टिकल है। नौवें में जिस जिस भारत व्यक्ति ने स्वेच्छा से विदेशी नागरिकता प्राप्त कर ली है उसकी भारतीय नागरिकता समाप्त कर दी जाएगी। अनुच्छेद नौ। नागरिकता संबंधित अधिकार की निरस्तता अनुच्छेद दस। ग्यारह क्या है? संसद द्वारा कानून बनाकर नागरिकता अधिकारों का नियमन।
लक्ष्मीमल सिंघवी समिति किससे संबंधित है? दोहरी नागरिकता, डुअल सिटीजनशिप से। किसी व्यक्ति द्वारा भारतीय बैंकों में धन जमा करके भारत की नागरिकता प्राप्त नहीं प्राप्त की जा सकती है। भारतीय संविधान में एकल नागरिकता, सिंगल सिटीजनशिप का प्रावधान किस देश से लिया गया? ब्रिटेन से। भारतीय मूल के व्यक्ति पीआईओ का कार्ड धारक भारत में नहीं खरीद सकता कृषि भूमि। पीआईओ कार्ड धारक भारत में नहीं खरीद सकता कृषि भूमि। अब देखना है, तुलना किया गया है एनआरआई, पीआईओ और ओसीआई कार्ड धारक में तुलना किया गया है। चलिए इसके बारे में थोड़ा जानकारी इकट्ठा करते हैं। तुलना, अप्रवासी भारतीय उसको एनआरआई बोलते हैं, भारतीय मूल के व्यक्ति पीआईओ बोलते हैं, विदेशी भारतीय नागरिक को ओसीआई बोलते हैं। चलिए परिभाषा देखते हैं पहले। भारतीय नागरिक जो पूर्ण साधारणतः भारत के बाहर निवास करता है, भारतीय पासपोर्ट धारक होता है, तो इसको एनआरआई बोलते हैं। स्वयं व्यक्ति या उसका कोई पूर्वज भारतीय नागरिक रहा है, वह वर्तमान में अन्य देश की नागरिकता प्राप्त है जिसका पासपोर्ट धारक है, उसको बोल देंगे भारतीय मूल के व्यक्ति। विदेशी भारतीय, एक व्यक्ति जो विदेशी भारतीय नागरिक कार्ड धारक हो और नागरिकता अधिनियम 1955 के अंतर्गत पंजीकृत हो, उसको बोलेंगे ओसीआई। अब देखते हैं नागरिकता की अर्हता क्या है। ये भारतीय नागरिक होंगे, जो एनआरआई होंगे वो तो मूलतः ये भारतीय नागरिक होंगे। भारतीय मूल के व्यक्ति भारत में कम से कम सात वर्षों के निरंतर निवास के आधार पर आवेदन कर सकते हैं। संविधान लागू होने या उसके बाद भारतीय नागरिक नागरिक था उस भूभाग का निवासी जो स्वतंत्रता के बाद भारत का अंग बना। प्राप्त होने वाले लाभ, सभी लाभ जो समानतः भारतीय नागरिक को प्राप्त होंगे वो सारे उसको लाभ मिलेगा एनआरआई को। कोई विशेष लाभ नहीं मिलेगा किसको? पीआईओ को। और ओसीआई को एक एफआरआरओ व एफआरओ वाले लाभ के साथ पंजीयन में छूट भारत में कितनी भी अवधि तक ठहराव के लिए, मतलब ये चाहे जितनी दिन रहें इनको छूट मिल जाएगा। वीज़ा, इनके लिए वीज़ा की ज़रूरत नहीं है एन आर आई के लिए। इनके भारतीय मूल के व्यक्ति के लिए वीज़ा की ज़रूरत पड़ेगी और जीवन भर बिना वीज़ा आ सकते हैं। ये कौन होंगे? ओसीआई। मताधिकार दे दे दिया गया है, इनको नहीं है, इनको भी नहीं है। एल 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 एम सिंघवी की अध्यक्षता में गठित समिति ने प्रतिवर्ष 9 जनवरी को भारतीय प्रवासी प्रवासी भारतीय दिवस मनाने की अनुशंसा की है। किस समिति ने? L M sorry L M Singh Singhvi की अध्यक्षता में गठित समिति ने प्रतिवर्ष 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाने की अनुशंसा की है। और ये किस समिति के थे? लक्ष्मी लक्ष्मीमल सिंघवी समिति के से संबंधित है। Thank you. इस तरह हमारा ये लेक्चर समाप्त होता है।